PRASHANT YADAV. मैंने इस साल हुई NEET UG की परीक्षा में 705 स्कोर के साथ ओपन रैंक 146 प्राप्त की है, जिसमें मेरी कैटेगरी रैंक 25 रही है। तीन साल की तैयारी के बाद जब रिजल्ट सामने आया तो ऑब्वियसली सब कुछ, सब लोग खुश थे, from my parents to teachers. But मेरे लिए इस पूरी प्रिपरेशन जर्नी में I believe कि जो सबसे बड़ा पार्ट रहा है मेरे अलावा वो J R S, J R S tutorial ही रहा, यहाँ के टीचर्स ही रहे हैं। मैं JRS TUTORIALS के साथ पिछले तीन साल से जुड़ा हूँ। मैंने क्लास नाइन्थ के एंड से ही JRS TUTORIALS के साथ पढ़ाई की है। सो, एक बच्चे को उस स्टेज से जहाँ उस बच्चे को कुछ नहीं पता था, उस जिसने उस एग्ज़ाम का सिर्फ नाम ही सुना था, तो उसको एक्सपोजर से लेके फाइनल नेट एग्ज़ाम में 705 तक पहुँचाने में I believe कि जो सबसे बड़ा पार्ट रहा है वो JRS TUTORIALS ही रहा है। यहाँ के टीचर इस तीन साल की पूरी जर्नी में हमारे साथ थे, not only in the syllabus but out of the syllabus. जो एग्ज़ाम की रिक्वायरमेंट है, जो भी एग्ज़ाम डिमांड करता है हमारे लिए इन द सिलेबस, ऑब्वियसली जो एग्ज़ाम की रिक्वायरमेंट है उसके साथ टीचर हमारे हमेशा खड़े रहे हैं। Be it in the physics Jha sir हो गए, the pan north India जानता है कि झा सर की टीचिंग का लेवल क्या है। अगेन उनके साथ जो फिजिक्स की अन्य टीम है, be it Gopen sir and Bimal sir, obviously हमें इन द सिलेबस हमेशा साथ रहे हैं। अगेन द केमिस्ट्री डिपार्टमेंट जो हमेशा से मेरा फेवरेट रहा है, हमारे सबसे senior most teacher OP sir and then Sandeep sir, Pathak sir and Tiwari sir. In the bio department we have Mister Santosh Pandey sir and Sinha sir and Dwivedi sir. ये सारे teachers from the very first day जब हमने तैयारी की तो उस दिन वहाँ से लेके उस दिन तक जब हम फाइनल NEET का एग्ज़ाम देने जा रहे थे, कंटिन्यूसली हमारे कनेक्ट में रहे। फ्रॉम सिलेबस में जो भी गाइडेंस चाहिए थी, जो भी एक बच्चे को रिक्वायर्ड होता है एक स्क्रैच से लेकर टॉप रैंक स्कोर करने के लिए, वो सब कुछ हमें मिला है। एट that वो एंड किया एक बहुत ही अच्छे स्कोर के साथ। एंड फाइनली जो अल्टीमेट एम होता है इस NEET UG एग्ज़ाम का कि आपको एम्स दिल्ली जाना है, तो एक छोटे से बच्चे को हमें लगता है इस एम्स दिल्ली तक पहुंचाने में बहुत बड़ा पार्ट रहा है JRS TUTORIALS। कुछ शेयर करना चाहूँगा कि क्या नहीं करना इस प्रिपरेशन जर्नी में। जैसा ट्रेंड हो गया है, जो ट्रेंड डिमांड करता है कि आपको नंबर्स आवर्स ज़्यादा पुट करने हैं, बट here I will discuss कि आपको कौन सी वो चीज़ें हैं जो अवॉइड करनी है। अवॉइड करने का मतलब आपको स्ट्रिक्टली वो नहीं ही करना है। I believe कि अगर आप क्लास में रेगुलर हैं और क्लास के सारे टीचर्स की बात को फॉलो कर रहे हैं, क्लास के सारे टेस्ट दे रहे हैं, क्लास में एक्टिव हैं, क्लास में इन्वॉल्व हैं, क्लास की दूसरी से तीसरी बेंच पे बैठ के टीचर के हर क्वेश्चन को आंसर कर रहे हैं, आप क्लास में एक्टिव हैं, तो हमें लगता है कि वो सबकॉन्शियस माइंड में आपके ये चलता रहता है कि हम किसी स्ट्रॉन्ग या किसी बड़े एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, एक ऐसे एग्ज़ाम की जो आपका कैरियर और आपकी लाइफस्टाइल चेंज करने वाला है। तो मैं कहना चाहूँगा कि आपको रेगुलर रहना होगा। आपने जहाँ भी एडमिशन लिया, wherever you are, be it your online या be it your जो भी सोर्स आपने चूज़ किया है, I will suggest कि आप वहाँ रेगुलर रहें, आप वहाँ की क्लासेस मिस ना करें। फाइनली रिजल्ट उन्हीं का आया है, पहले भी उन्हीं का आता रहा है, not only in bio but in maths too, जिन्होंने एंड तक क्लास की है, जिन्होंने अपने टीचर्स में फेथ हमेशा से रहा है। सिंपल सी बात है कि आप इतने बड़े मार्केट में हैं जहां मार्केट फ्लडेड पड़ा है पूरे कंटेंट के साथ, तो एक question I would like to put कि क्या आप अपने आप को उतना कैपेबल समझते हैं कि आप टीचर्स की बात के आगे आप एक्सेल कर पाएंगे अपने आप को? I feel हमेशा से ही कि जो टीचर आपके साथ 20 साल के एक्सपीरियंस से आ, के साथ आता है, जिसने वो सारा ट्रेंड देखा है, जो सब कुछ समझता है, तो I would like to suggest कि आप उस टीचर्स पे फेथ रखिए। मैंने रखा पूरे 2 साल नहीं, पूरे 3 साल रखा, फ्रॉम the very scratch मैंने अपने टीचर्स पे फेथ रखा, उन्होंने जो बोला वो मैंने एंड तक किया, एग्ज़ाम डे तक किया, and finally you see the results. आपके भी केस में यही होने वाला है। अगर आप क्लास में रेगुलर हैं, क्लास में इन्वॉल्व हैं, तो आपका सिलेक्शन आपके हाथों में होने वाला है। बट जो दूसरा इसका साइड है कि वेयर आप मार्केट में कहीं गुम हो जाते हैं, पूरे मार्केट में कंटेंट जो फैला हुआ है, अगर आप कहीं गुम होते हैं, अगर आप एक्सप्लोर करने लगते हैं उस कंटेंट को, तो आप अपना बहुत प्रीशियस टाइम इस चीज़ में वेस्ट कर देते हैं कि हम कहाँ से स्टार्ट करें, किसके साथ जाएं। तो हम सजेस्ट यही करना चाहेंगे कि whatever source you are choosing, उस सोर्स के साथ टिल डेट तक, टिल एग्ज़ाम डेट तक आपको स्टिक रखना है, फेथ रखना है और उसी के साथ एंड करना है। वो कंटिन्यूटी अगर आप मेंटेन कर ले जाते हैं, अगर आप लास्ट तक क्लास कर ले जाते हैं, आपका सिलेक्शन हो जाएगा, वेरी श्योर।